गुड मॉर्निंग गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। और आज हम लोग जा रहे हैं अपने थर्ड होटल में चेक इन करने के लिए और ये हमारी ट्रिप का बेस्ट होटल है, इसका नाम है हिल्टन Doha और ये है वेस्ट बे में। तो देखिए इसकी जो खासियत है वो ये है कि इसका private beach है। तो जनरली Qatar के अंदर जो बीचेस हैं वो पेड होते हैं, पर हमारा वाला क्योंकि हम रुक रहे हैं तो हमारे को फ्री एक्सेस मिल जाएगा, तो हमारा पूरा का पूरा बीच जो है वो हम लोग मज़े कर लेंगे बीच के ऊपर, हमें कोई पैसा देना नहीं पड़ेगा। उसके अलावा यहाँ पर कई सारे हिल्टन होटल्स हैं, बट हमारा जो है वो है हिल्टन वेस्ट बे एरिया के अंदर। और मैं आप लोग को भी कहूँगा कि देखिए क्योंकि यहाँ पर सारे बीचेस पेड हैं, तो आप यहाँ जो हिल्टन होटल अगर आप यहाँ रुकते हैं तो आपको जैसे मैंने बताया बीच फ्री में मिल जाएगा, क्योंकि उनका private beach है। तो आप यहाँ आराम से रुकें, बीच के मज़े लिए लीजिए। और उसके अलावा मैं आपको ये भी कहूँगा कि वेस्ट बे एक बहुत ही अच्छा एरिया है, तो आप रुकेंगे तो आपको आसपास में जो आप नीचे उतरेंगे शाम को घूमने के लिए तो आपको बड़े अच्छे अच्छे व्यूज़ मिलेंगे और आप आराम से वो जो पॉश एरिया है काफ़ी अच्छा Qatar का, तो घूमेंगे तो आपको और मज़ा आएगा। तो इस होटल में मैं रिकमेंड करूँगा कि आप रुकें अगर आप Qatar आ रहे हैं। जैसे हमने आपको तीन होटल्स अब तक दो दिखा दिए और तीसरा मैं इस वाली वीडियो में दिखा दूंगा। तो कॉनकोर्ड भी मतलब अच्छा होटल था, पर वो एरिया मुझे कोई बहुत अच्छा नहीं लगा। मतलब सेफ तो सारे ही है, हंड्रेड परसेंट सेफ है, कोई दिक्कत नहीं, पर इन इन the sense बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स नहीं है, ये सब नहीं है। दूसरा ये वाला जो था मूवेनपिक, ये बहुत अच्छा मुझे एरिया लगा और इसमें हमारी जो कैटेगरी रूम था वो बेसिक से ऊपर वाला था, उन्होंने हमें अपग्रेड कर दिया था, जिससे हमें सामने पूरा का पूरा मतलब वो दिख रहा था सी। अब हम जहाँ जा रहे हैं इसका तो private beach है, जैसे मैं बता चुका हूँ, तो ये बेस्ट है। तो आप लोग भी जब Qatar आ रहे हैं तो कोशिश करिए कि एक ऐसे अच्छे होटल में रुकें। तो अब मैं आप लोग को चल के होटल दिखाता हूँ।
तो गाइस हमारी किया आ चुकी है और उसमें बैठ के हम जा रहे हैं अपने नेक्स्ट होटल की तरफ, जो कि जैसे मैंने बताया शुरुआत में इंट्रो में हिल्टन है। बेस्ट पार्ट ये कि इसका private beach है, तो होटल के रेसिडेंट्स के अलावा कोई नहीं आएगा, तो ये मुझे हमेशा से अच्छी चीज़ लगती है। और रास्ता बहुत ही खूबसूरत है, ये बहुत ही पॉपुलर रोड है Doha की, इसमें सारी बिल्डिंग्स आपको अच्छी अच्छी और होटल्स दिख जाते हैं। राइट में शेरेटन होटल है, सबसे पुराने होटल्स में से एक। और देखिए कितनी शानदार रोड्स हैं। हिल्टन Doha मुझे बहुत ही ज़्यादा रुकने का मन था जब हमने ट्रिप प्लान करा था, और फाइनली वो घड़ी आ चुकी थी कि हम हम यहाँ रुकने वाले हैं। और ये वो होटल है, आप देख सकते हो, शानदार होटल, बहुत ही खूबसूरत और बिल्कुल पॉश एरिया में है। वैसे तो सारे एरिया से पॉश हैं यहाँ के तो, बट फिर भी जो कहते हैं ना बेस्ट एरियाज़ होते हैं किसी शहर के, उसमें से एक। बाहर बेंटली खड़ी थी, तो आप सोच सकते हो कितने अच्छे लोग यहाँ रुकने आते होंगे।
ये रहा वो होटल। और इसके जो प्राइवेट जो बीच पे आप शाम को सिर्फ पाँच बजे तक जा सकते हो, सुबह दस बजे से। जिम ट्वेंटी फोर आवर्स open है और पूल है शाम के सात बजे तक, सुबह दस बजे से। तो ये मैंने कहा आपको टाइम टाइमिंग से बता दूँ अगर आप यहाँ रुकना आना चाह रहे हैं। तो देखिए कितना गज़ब का एंट्री है इसकी। हम फर्स्ट फ्लोर पे थे, नीचे के ग्राउंड फ्लोर है। अब आप लोग यहाँ से एक बार व्यू देखिए और मैं आप लोग को पूल भी दिखाता हूँ। वैसे तो मैं नीचे से भी दिखाऊंगा, पर आप लोग देख लीजिए कितना शानदार पूल है, बहुत ही गज़ब का पूल है।
और आप लोग मेरे पीछे प्रॉपर्टी देख सकते हैं, बहुत ही शानदार प्रॉपर्टी है। इसका private beach है, जैसे मैंने पहले ही बताया था, ऑसम प्रॉपर्टी।
ये सामने आप देखिए कॉफ़ी बार है इनका। लेफ़्ट की तरफ आप जाके अपने बाल वाल कटवा सकते हैं, सलून है। और यहाँ पर आप देखिए वॉच स्टोर भी है, उसके अलावा नेल एकेडमी भी है। और हमारा जो रूम अलॉट हुआ था वो हुआ था नाइन्थ फ्लोर पे, नाइन हंड्रेड एंड वन। और देखिए गैलरी भी बड़ी अच्छी है। अब मैं आपको रूम टूर देता हूँ, जिसके लिए मैं भी बहुत एक्साइटेड था फर्स्ट दिन से जब से मैं यहाँ आया हूँ। और अब देखिए आप शानदार रूम। तो घुसते ही लेफ्ट में आप अपना सामान वामान रख लीजिए। और ये देखिए हमारा रूम व स्टडी टेबल। और अब मैं आपको पहले व्यू दिखाता हूँ। तो ये है वो ऑसम व्यू। और देखिए आप लोग, गज़ब का व्यू है, गज़ब का व्यू। बैठ के तो मतलब कभी आदमी बोर ही नहीं हो सकता। ये सामने कौन सी बिल्डिंग है ये मुझे समझ में नहीं आ रहा, बट अब मैं आपको अपना टब वब भी देखिए आप लोग, अभी अंदर जाके भी दिखाऊंगा। मैं लाइट वाइट जला दूँ, मैं थोड़ा लाइट वाइट ढूंढ रहा था कि भाई लाइट कहाँ से जलेगी। तो अब मैं आपको बाथरूम भी दिखाता हूँ। तो देखिए आप बाथरूम, आप लोग, टब बहुत ही अच्छे साइज़ का है और मुझे तो अच्छा बाथरूम लगा। ये मैं बॉडी दिखाते हुए थोड़ी कम हो गई क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा वॉक करना पड़ रहा है, बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज हो गई यहाँ पर। और मुझे तो बहुत ही मज़ा आ रहा था। रूम बहुत ही शानदार हमें मिला है। और ये एक कैटेगरी ऊपर है, कि बेस कैटेगरी का रूम नहीं है। और फिर से आप लोग देख लीजिए हमारा सामान यहाँ रखा हुआ है। और यहाँ आप देखिए अपना खोल के सामान रख सकते हैं, और जो हर होटल में स्टैंडर्ड होता है। तो मुझे तो बहुत ही अच्छा रूम लगा। अब मैं आपको आगे जाके जिम और पूल भी दिखाऊंगा। तो ये हम लोग जा रहे थे ग्राउंड लेवल पे, बीच है, पूल है और जिम है। तो पहले तो देखिए आप लोग यहाँ पोसाइडन करके डाइव सेंटर है जहाँ पर आप आराम से कॉस्ट्यूम्स ले सकते हैं डाइविंग के हिसाब से। और ये रेस्टोरेंट है। मैं पूरा बुफे ब्रेकफास्ट कैप्चर करूंगा कल के वीडियो में। अभी आप लोग दूर से बस एक बार देख लीजिए रेस्टोरेंट पूरा, मैं क्या स्प्रेड था वो दिखाऊंगा आपको। ये पूल साइड एरिया था इनका, और ये मैं मैं बहुत ही खुश होता हूँ ऐसी प्रॉपर्टीज़ में जो कि बहुत शानदार हो, फाइव स्टार कैटेगरी की हों। और बहुत ही शानदार इसका पूल है। अब आप पूल देखिए, बहुत ही गज़ब का पूल, बहुत ही बड़ा पूल है। मुझे तो बहुत ही गज़ब का पूल लगा। अभी मैं थोड़ी देर बाद यहाँ जाने वाला हूँ पूल के अंदर, और पूल के टाइमिंग तो शाम को सात बजे तक है, बीच के पाँच बजे तक है। और देखिए कितना गज़ब की रिसोर्ट प्रॉपर्टी, मुझे तो रिसोर्ट प्रॉपर्टी लग रही है एक तरीके से। ये आ गया private beach जिस पे सिर्फ होटल के रेसिडेंट्स जा सकते हैं, तो ये बहुत ही अच्छी बात मेरे को लगती है। और ये देखिए लोग एंजॉय कर रहे हैं, ये अपना बीच का पानी बहुत क्लियर है। जिम मुझे थोड़ा सा डिसअपॉइंट करा जिम ने, बहुत ही छोटा जिम है, कोई ख़ास इक्विपमेंट्स भी नहीं है इसके अंदर तो।
सो गाइज आई होप आप लोग को ये होटल उतना ही पसंद आ रहा होगा जितना मुझे आया। जिम तो बहुत छोटा है पर पूल अल्टीमेट है और private beach मैंने आप लोग को दिखा दिया। पूरा एरिया इसलिए कवर नहीं करा क्योंकि वहाँ कुछ लेडीज़ थी और मैं कभी भी कवर नहीं करता हूँ उन एरियाज में जहाँ लेडीज़ होती हैं, तो मैंने थोड़ा सा छोड़ दिया है। कल अगर खाली होगा तो मैं कल की वीडियो में दिखा दूंगा। तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ गाइस शेयर कर दो वीडियो को, सब्सक्राइब कर दो चैनल को और बेल आइकन को तो तोड़ ही दो और थोड़े से कमेंट्स कर दो अच्छे अच्छे, इंस्टाग्राम पे फॉलो भी कर लो जाके। तो चलो फिर मिलते हैं अगले पार्ट ऑफ द वीडियो में।